हाई फ्रेंट्स देखिए दो सब्सक्रेबर के भेजा हुए वीडियो है दोनों एम्प्लिफायर अलगला कंपनी के अलगला क्वालिटी के है दोनों में एक ही प्रोब्लम है और क्या प्रोब्लम है आप इस वीडियो को देख करके कॉमेंट जरूर केजिएगा जो आपको में अपने लिए जिसके कारण से मैं यह सिर्फ दो ऑन तो तीस पशपन कर लगा के ट्राइब किया और बैश्रींग बॉर्टेज मैंने बनाया था फिर यह थोड़ा से खराब हो गया तो मैंने दूसरे चेक किया चलाने के बाद मैंने यह बूर्ट मैं सब्रॉबल्लम हमार है जिसके कायन से बोल्टेज साही नहीं मिल रहा पर मल्टीमेटर से न आपने पर यहां पर बाइसिंग बोल्टेज बढ़िया आया पर यह बोर्ड मेरे ख्याल से साधे दुवारा बने न बने कोई भरोसा नहीं है पर यह मैंने इसको चलाया तो आवाज अच्छी आई दूस दूसरा बोर्ड लगा के इसमें आवाज दो ने दिया और बहुत बढ़िया आवाज आई लेकिन मद्दे में थोड़ा फटी-फटी सी आवाज आ रही थी सहाथ वो बायसिंग बोल्टेज के वजह से था पर यह सही आया पर यह कुछ अभी प्राबलम आगे जिसके करान से ." तो सर आप बता इए काईसे बनाना है या आपके पास कैसी हम भेजें 1969 को उसका कोई जुगार बताइया ताकि आपके पास तक पोईच जाये जदैशिंग आपके पास तक नहीं पोच्च तिया है तो सर मेक और ये छोटा टेस्ट फरमर है ये वाला connection युम ये वाला कनेक्शन इसका कनेक्शन और इसका कनेक्शन और इसका कनेक्शन और यह जो यह भॉलियम का कनेक्शन है इसका सर्फ प्लीज बता दिजे यह मैक बोड़ है कि तीन गोही में इसमें लगता है इसका टेस्ट फर्मर है यह वहला टेस्ट फर्मर है जूठो मेट बचता है इसके इसपीकर बहुत पुराना है सर यह तो फ्रेंट्स क्या समस्या लगा जरूर कॉमेंट बताईएगा चलिए मैं बता दू दोनों वीडियो में मुख एक ही प्रोब्लम है वाइसिंग बॉल्टेज की और कनेक्शन कराने की जहां तक बात है तो मैं जो अभी एंप्लिफायर रिपेयर कर रहा हूं उसका वीडियो आने वाला है तो उसका कनेक्शन एक एक पॉइंट बताऊंगा कहां कौन कनेक्शन होत है और वाइसिंग बॉल्टेज पर अलग वीडियो होगा क्यों कि वाइसिंग बॉल्टेज मुख टॉपिक है इस टेप के अम्प्लिफायर का तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जनकरी के साथ